अस्सलाम वालेकुम Viewers, आज मैं आपके साथ Desert recipe share कर रही हूँ। इसे China grass या agar agar recipe भी कहते हैं। ये इसमें लगने वाला सामान है और ये एक लीटर दूध है। चलिए आइए रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम ये पतीले को गैस पर रख देंगे और दूध को दस मिनट तक बॉईल आने तक पकने देंगे। ये रेसिपी बहुत झटपट बन के तैयार हो जाती है और बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। ये देखिए दूध दस मिनट गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये सौ ग्राम खवा डालेंगे। गैस का फ्लेम फुल है। खवे को अच्छे से मेल्ट होने तक हमें फुल फ्लेम पर ही इसे पकने देना है। दस से पंद्रह मिनट में ये खवा दूध में अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। इसी तरह चमचा चलाते हुए आप इसे पका लीजिए। ये खवा इसमें मेल्ट हो गया है। अब गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसके बाद ये इसमें हम China grass डालेंगे। ये पंद्रह ग्राम के करीब है और इसे भी हम लो फ्लेम पे बीस मिनट तक पूरा China grass मेल्ट होने तक चमचा चलाते हुए इसे इसी तरह से हम पकाते रहेंगे। जब तक हमारा China grass पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो जाता है, हमें थोड़ी थोड़ी देर पर इसे चमचा चलाते रहना है। इस स्टेज पर हम अब इसमें सौ ग्राम शक्कर डालेंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। किसी को मीठा ज़्यादा पसंद है, किसी को नहीं पसंद है, तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक लीटर दूध में हमने सौ ग्राम शक्कर डाले हैं। आप इसमें फ्लेवर के लिए केवड़ा या इलायची पाउडर अपने हिसाब से डाल सकते हो। मैं इसमें इलायची पाउडर डालूँगी थोड़ा सा।
पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसे और पाँच मिनट इसी तरह से पकने देंगे। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है पकते पकते, और सब चीज़ें एक साथ मेल्ट भी हो गई हैं। इसे और बस पाँच मिनट, इसके बाद हम इसे एक थाली में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने इसे पूरा एक थाली में निकाल लिए हैं। ड्राई फ्रूट आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने बादाम, काजू और थोड़ा सा पिस्ता बारीक बारीक कट कर लिया था, इसे मैं इसके ऊपर से लगा डाल देंगे। आपको इस तरह से डालना है। इस गरम स्टेज पर ही डालिए, अगर थोड़ी देर बाद डालेंगे तो ये जम जाएगा। मेरे पास अभी इस वक्त केसर अवेलेबल नहीं है, वरना मैं यहाँ पर केसर डालती, तो कोई बात नहीं, हम इसमें फूड कलर डालेंगे। पिंच के हिसाब से मैंने इसमें थोड़ा सा पीच फूड कलर डाल दिए हैं। ये देखिए, हाँ, बीस मिनट में हमारा ये जमकर अच्छे से रेडी हो गया है। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं या रूम टेम्परेचर पर भी ये अच्छी तरह से जम जाता है तीस मिनट में। आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अपना ख्याल रखिए।
Thank you. अल्लाह हाफिज़।